दोस्तों आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं axis bluechip fund के बारे में। ये फंड आज से दो तीन साल पहले तक one of the best performing large cap fund हुआ करता था, लेकिन पिछले कुछ टाइम से ये फंड परफॉर्म नहीं कर रहा था। तो आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल में देखेंगे इस फंड की इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी कैसी रहती है, क्या ये फंड अब अच्छा परफॉर्म करने लगा है फिर से या नहीं कर रहा है, क्या ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में देखेंगे और एंड में हम बात करेंगे कि क्या आपको इस फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। अब दोस्तों इन्वेस्टमेंट की बात चली रही है तो मैं आपको एक बुक सजेस्ट करना चाहूंगा, स्टॉक मार्केट फॉर बिगिनर्स। ये बुक आपको एज अ स्टॉक मार्केट में सिखाती है कि कैसे आप अपनी शुरुआत कर सकते हैं स्टॉक मार्केट में और कैसे आपको एज अ न्यू इन्वेस्टर अपनी जर्नी की शुरुआत करनी है। अब अच्छी बात क्या है कि इस बुक को आपको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, इस बुक को आप सुन सकते हैं KUKUFM पे। KUKUFM इंडिया का लीडिंग ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। दस हज़ार प्लस ऑडियो शो लाइब्रेरी इसके प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है। 4.5 का रेटिंग इसकी गूगल प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगी। और साथ में दोस्तों यहाँ पर अच्छी बात क्या है कि इस बुक को आप अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी सुन सकते हैं। hindi, इंग्लिश, मराठी, कोई भी आपकी रीजनल लैंग्वेज है आप उसमें इस बुक को सुन सकते हैं। और अगर आप मेरा Coupon code यूज़ करेंगे तो आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन ये ऑफर सिर्फ फर्स्ट 250 यूजर्स के लिए अवेलेबल है। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दिया हुआ है, डाउनलोड कर लीजिए। सिर्फ 199 रुपीज में आप KUKUFM पे एक साल की सब्सक्रिप्शन ले पाएंगे अगर आप मेरा Coupon code यूज करते हैं। अब आइए दोस्तों एक बार देख लेते हैं कि axis bluechip fund कैसा परफॉर्म कर रहा है और क्या इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं।
तो दोस्तों जैसे कि हमने बात की थी, ये एक लार्ज कैप फंड है, तो large cap funds majorly top hundred companies में ही अपना पैसा इन्वेस्ट करता है। अगर हम इसके बेंचमार्क इंडेक्स की बात करें तो B S E hundred T R I इसका बेंचमार्क इंडेक्स चल रहा है। वहीं दोस्तों बात कर लें अगर इसकी लॉन्च डेट की तो जनवरी 2013 में ये फंड लॉन्च हुआ है। अगर इसके डायरेक्ट प्लान की हम यहाँ पर बात करते हैं, फंड मैनेजर की बात करें तो मिस्टर श्रेयस देवलकर जी इस फंड को नवंबर 2016 से हैंडल कर रहे हैं। तो ये एक पॉजिटिव बात हमेशा से रहती है अगर consistency with respect to fund manager यहाँ पर देखने को मिलती है, तो ये एक काफ़ी पॉजिटिव बात इस फंड के लिए यहाँ पर नजर आती है। इनके साथ मिस्टर हितेश दास जी भी इस फंड को नवंबर 2020 से हैंडल कर रहे हैं। उसके साथ दोस्तों अगर हम बात करें फंड साइज की तो ये एक मेजर प्रॉब्लम इस फंड की हो चुकी है। फंड साइज इसका 37,000 करोड़ के आसपास हो चुका है। तो फंड साइज बहुत ज़्यादा इस फंड का अभी हो चुका है। उसकी वजह से एक डाउट आने लगा है कि क्या ये फंड जो अपना बेस्ट परफॉर्म करने का जो इसका हमेशा से एक वो रहा है वो उसको मेंटेन कर पाएगा या नहीं कर पाएगा।
वहीं दोस्तों बात कर लें अगर इसकी यहाँ पर मार्केट कैप एलोकेशन में, तो मेजरली ये सिर्फ अपना जो पैसा है ये लार्ज कैप कंपनीज में ही लगाकर चल रहा है। 87% पैसा ये लार्ज कैप कंपनीज में इस वक्त लगा रहा है। मिड कैप कंपनीज में ना के बराबर पैसा है, सिर्फ 0.43%, और स्मॉल कैप कंपनीज में कोई पैसा ये फंड नहीं लगाता है। तो मेजर एलोकेशन जो है इसकी वो लार्ज कैप कंपनीज में ही यहाँ पर नजर आती है। तो दोस्तों इसके अलावा 10-11% पैसा ये अभी कैश में भी यहाँ पर रखकर फंड बैठा है। तो जो कैश का लेवल है वो एक्सिस म्यूचुअल फंड के काफी सारे फंड्स का इस वक्त काफी ज्यादा यहाँ पर हो चुका है। वहीं दोस्तों बात करें अगर इसकी एक्सपेंस रेशो पे तो 0.55% की एक्सपेंस रेशो है, काफी रीजनेबल एक्सपेंस रेशो है ये। कैटेगरी एवरेज 1.04% है, तो एक्सपेंस रेशो इसकी बहुत यहाँ पर कम नजर आती है। उसी तरह दोस्तों अगर हम बात करें एग्जिट लोड की, तो अगर आप अपना डाला हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो 10% तक इन्वेस्टमेंट पे आपको कोई एग्जिट लोड नहीं देना होगा। लेकिन अगर आप 10% से ज़्यादा पैसा एक साल के अंदर निकालते हैं तो उस पे आपको 1% का एग्जिट लोड देना होगा। वहीं दोस्तों इसकी रिस्क रेशोज एक बार ही देख लेते हैं। तो रिस्क रेशोज पे अगर इसकी हम बात करते हैं तो सबसे पहले स्टैंडर्ड डेविएशन देख लें। तो स्टैंडर्ड डेविएशन किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना ज़्यादा वॉलेटाइल है रिटर्न्स देने के मामले में। स्टैंडर्ड डेविएशन इसका अच्छा दिखता है, जितनी कम स्टैंडर्ड डेविएशन उतनी कम वॉलेटिलिटी। वहीं दोस्तों शार्प रेशो इसकी काफ़ी खराब यहाँ पर नजर आती है। शार्प रेशो किसी भी फंड का ये बताता है कि एक फंड कितना बेटर रिस्क एडजस्टेड रिटर्न दे रहा है, यानी कि कम रिस्क लेकर ज़्यादा रिटर्न। तो शार्प रेशो के मामले में थोड़ा सा ये अपनी जो कैटेगरी एवरेज है उससे खराब करते हुए नजर आता है। वहीं टर्नओवर रेशो पे बात करें तो टर्नओवर रेशो किसी भी फंड की ये दिखाती है कि एक फंड कितना ज़्यादा अपने पोर्टफोलियो में चेंजेस करता है, यानी कि एक बारी कंपनी को पोर्टफोलियो में ऐड करके लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो में जगह देता है। तो टर्नओवर रेशो के मामले में ये फंड थोड़ा यहाँ पर बेटर लगता है, सिर्फ 45% की ही इसकी टर्नओवर रेशो है, यानी कि बहुत कम चेंजेस ये फंड अपने पोर्टफोलियो में यहाँ पर करते हुए चल रहा है। वहीं दोस्तों बात कर लें अगर इसके सेक्टर एलोकेशन पे, तो देखिए मोस्टली जितने भी लार्ज कैप फंड्स होते हैं वहां पर आपको इसी टाइप की मेजरली एलोकेशन देखने को मिलती है। मेजर एलोकेशन फाइनेंशियल सेक्टर में 38%, उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर में 12%। अगर आप निफ्टी 50 इंडेक्स को देखेंगे तो वहां पर भी मेजर एलोकेशन फाइनेंशियल सेक्टर की ही होती है और उसके बाद टेक्नोलॉजी सेक्टर, तो वही सब कुछ यहाँ पर अभी यहाँ पर नजर आता है। तो मेजरली फाइनेंशियल सेक्टर में 38% पैसा, टेक्नोलॉजी में 12%, उसके अलावा सर्विस, ऑटोमोबाइल और मटेरियल सेक्टर में यहाँ पर ये फंड पैसा लगाकर चल रहा है। वहीं दोस्तों कंपनीज पे बात कर लें तो कंपनीज में आपको ये देखने को मिलेगा कि मेजरली जो कंपनीज हैं वो निफ्टी 50 इंडेक्स की ही कंपनीज देखने को मिलती है। आईसीआईसीआई बैंक, बजाज फाइनेंस, एक एवेन्यू सुपरमार्ट्स आ जाती है जो निफ्टी नेक्स्ट 50 से बिलोंग करती है।
उसके अलावा फिर से H D F C bank, Infosys, Kotak Mahindra bank, TCS. तो अगर आप मेजरली देखेंगे टॉप टेन जो निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की कंपनीज हैं वो इसके पोर्टफोलियो में यहाँ पर नजर आती है। ICICI bank, HDFC bank, TCS, Infosys, Reliance Industries, ये सारी कंपनीज निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स की टॉप टेन कंपनीज में शामिल है, तो वही यहाँ पर मेजरली नजर आती हैं। इसके अलावा एम एन एम और एल एन टी जैसी कंपनीज भी यहाँ पर नजर आती है। तो मेजरली अगर आप कंपनीज देखेंगे एवेन्यू सुपरमार्ट्स, एम एन एम, ये थोड़ा यहाँ पर ग्रोथ ओरिएंटेड कंपनीज हैं। उसके अलावा कुछ यहाँ पर वैल्यू ओरिएंटेड कंपनीज का मिक्सचर करके ये फंड इस वक्त यहाँ पर चल रहा है। तो जैसे कि मैंने बताया था बहुत ज़्यादा चेंजेस पोर्टफोलियो में नहीं करता है और वही चीज़ यहाँ पर इसके पोर्टफोलियो में भी नज़र आती है। उसी तरह दोस्तों अगर हम रिटर्न्स पे यहाँ पर बात कर लें तो अगर आपने दस हज़ार रुपये इस फंड में एक साल पहले लगाए होते तो आपका जो वो पैसा है वो नेगेटिव यहाँ पर हो चुका है। दस हज़ार रुपये आपके लगाए हुए नाइन्टी फोर हंड्रेड रुपीज़ हो चुके हैं। तो नेगेटिव सिक्स परसेंट के आसपास की रिटर्न इस फंड ने एक साल में बनाकर दी है। हालांकि स्टॉक मार्केट में ही पिछले एक साल से कुछ खास रिटर्न्स नहीं आई है, उसका इम्पैक्ट इस फंड के ऊपर आता हुआ नजर आता है। पांच साल में दोस्तों इस फंड ने चौदह परसेंट की रिटर्न दी है और अगर आपने इस फंड की इंसेप्शन में यानी कि जनवरी 2013 में दस हज़ार रुपये लगाए होते तो वो पैसा इस फंड ने आपका थर्टी नाइन थाउजेंड के आसपास बना दिया है। फिफ्टीन परसेंट के आसपास की रिटर्न इस फंड ने आपको जनरेट करके दी है। तो ओवरऑल एक फिफ्टीन परसेंट, फोर्टीन परसेंट की रिटर्न दोस्तों देखिए अगर लॉन्ग टर्म में कोई भी लार्ज कैप फंड आपको दे रहा है तो एक अच्छी रिटर्न्स आप इसको मान सकते हैं। कम रिस्क होता है तो उस वजह से रिटर्न्स भी कम आपको एक्सपेक्ट करके चलनी है। तो फोर्टीन से फिफ्टीन परसेंट की एक अच्छी रिटर्न्स आप लॉन्ग टर्म में यहाँ पर मान सकते हैं। एसआईपी इन्वेस्टमेंट में बात कर लें तो वहां पर भी यही चीज देखने को मिलती है, एक साल में कुछ खास रिटर्न्स नहीं है। अगर आपने वन थाउजेंड रुपीज पर मंथ से एसआईपी कराई होती, एक साल में ट्वेल्व थाउजेंड की लागत सिमिलर आपकी दिखती है, ट्वेल्व थाउजेंड के आसपास की ही। पांच साल में सिक्सटी थाउजेंड की लागत आपकी एट्टी फाइव थाउजेंड के आसपास हो गई है। तीन साल में थर्टी सिक्स थाउजेंड की लागत फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास हो गई है। तो तीन और पांच सालों में अच्छी रिटर्न्स यहाँ पर ये फंड देता हुआ नजर आता है, लेकिन एक और दो साल में कुछ खास रिटर्न्स नहीं है। अब दोस्तों देखिए, मैं हमेशा आपको बोलते हुए आ रहा हूं कि अगर आपको किसी भी फंड को जज करना है कि क्या वो फंड अच्छी रिटर्न्स दे रहा है या नहीं दे रहा है, तो आपको ये देखना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि क्या वो फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट कर पा रहा है या नहीं। तो इस फंड की रिटर्न्स को अगर आप बेंचमार्क इंडेक्स से यहाँ पर कंपेयर करेंगे तो ये एक थोड़ा सा चिंता का टाइम इन्वेस्टर्स के लिए हो चुका है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर देखेंगे six months, one year, two year और थ्री इयर्स में ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पाया है। आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एक साल में इस फंड ने नेगेटिव सेवन परसेंट के आसपास की रिटर्न दी है, वहीं इसके जो बेंचमार्क इंडेक्स है उसने निल रिटर्न के आसपास दिया है। दो साल में इस फंड ने 19 परसेंट की रिटर्न दी है, इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 24 परसेंट की रिटर्न दी है, तो यहाँ पर भी कम रिटर्न्स हैं। तीन साल में इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 18 परसेंट की रिटर्न दी है और इस फंड ने 14 परसेंट की रिटर्न दी है। तो तीन साल के पीरियड में भी ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट नहीं कर पाया है। हालांकि पांच साल में ये फंड अपने बेंचमार्क इंडेक्स से स्लाइटली बेटर रिटर्न दे रहा है। 14 परसेंट की रिटर्न इसने पांच सालों में दी है और इसके बेंचमार्क इंडेक्स ने 13 परसेंट की। और दोस्तों कमाल की बात आप देखिए कि पांच सालों में ये अभी भी one of the best performing funds यहाँ पर चल रहा है। लेकिन यहाँ पर जो इस फंड में दिक्कत आपको दिखती है वो लगभग सभी लार्ज कैप एक्टिव फंड में आपको देखने को मिलता है कि ओवर अ पीरियड कोई भी ऐसा लार्ज कैप फंड पिछले 10-20 सालों में नहीं है जो कंसिस्टेंटली एक अच्छा परफॉर्म करने वाला फंड यहाँ पर रहा हो। और यही चीज इस फंड में भी यहाँ पर नजर आती है कि कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्मेंस इस फंड का भी नहीं है। और मेजरली अब यही देखा जा रहा है कि जितने भी एक्टिव लार्ज कैप फंड्स हैं वो अपने बेंचमार्क इंडेक्स को बीट करने में थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल उनके लिए हो रहा है। तो बेटर चॉइस यहाँ पर नजर आती है कि अगर आप लार्ज कैप कंपनीज में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप इंडेक्स फंड का सहारा लेकर इन्वेस्ट करें ताकि आप एटलीस्ट इंडेक्स जितनी रिटर्न्स तो जनरेट कर ही पाएं। बाकी दोस्तों जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया था, KUKUFM का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। मेरा Coupon code यूज करेंगे तो 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा और one ninety nine rupees per year में आप बहुत सारी बुक्स सुन पाएंगे। तो जाकर डाउनलोड कीजिए और बुक सुनना अपना शुरू कीजिए। मेरी तरफ से दोस्तों बस आज इतना ही, धन्यवाद।